हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी 5.6 में। आज मैं आप सभी लोगों को कक्षा बारह यूपी बोर्ड का जो भूगोल का चैप्टर दो है, विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व एवं वृद्धि के बहुविकल्पी प्रश्न जो बोर्ड एग्जाम में महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षोपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न है, उनको मैं आपको करवाऊंगा। हर संभव तरीके से आपकी मदद करूंगा। देखिए, मैं हर चैप्टर वाइज बहुविकल्पी प्रश्न कराता जा रहा हूँ। इसको पाने के लिए आपको हमारे चैनल से जुड़ना होगा। यदि नहीं जुड़ रहे हैं तो भी कोई बात नहीं है, बस आप प्रश्न को देखिए, उसके तौर तरीकों को देखिए, आप बोर्ड एग्जाम में बहुविकल्पी से भी अच्छे प्रश्न नंबर उठा सकते हैं। कभी कभार देखिए बहुविकल्पी आठ नंबर का पूछा जाता है तो कभी दस नंबर का पूछ लिया जाता है। तो पहला प्रश्न है आपका, विश्व में दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? पहला प्रश्न है आपका, ये कह रहा है कि विश्व में दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो सभी को मालूम है दूसरा भारत है और पहला क्या है? पहला हमारा चीन है। तो आप बहुत ही ध्यान से बहुविकल्पी प्रश्न को करिएगा। तो इसमें दूसरा पूछा है तो दूसरा हमारा अपना भारत है, तो भारत आंसर बी आप लगाएंगे। दूसरा प्रश्न है आपका, लोगों की संख्या एवं भूमि के आकार के मध्य के अनुपात को क्या कहते हैं? जनसंख्या घनत्व, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। आप सभी को बताया गया है कि प्रति इकाई क्षेत्रफल पर निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या को हम क्या कहते हैं? जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तीसरा प्रश्न है आपके स्क्रीन पर। देखिए, मैं बहुत ही important जो बहुविकल्पी के प्रश्न है एक किताब से उठाया हूं और आप सभी को बता रहा हूं, तो बहुत ही ध्यान से आप लोग देखिएगा। जो important है, रिपीटेड बहुविकल्पी प्रश्न है, उनको भी मैं आपको बताऊंगा। तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में कौन सा एक क्षेत्र सघन बसावट का क्षेत्र नहीं है? तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जो है वो सघन बसावट का क्षेत्र नहीं है। Option number A is the right answer. चौथा प्रश्न है आपका, चौथा प्रश्न आपका कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला भौगोलिक कारक है? चौथा प्रश्न कह रहा है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला भौगोलिक कारक कौन सा है? तो इनमें से सभी ऑप्शन नंबर डी है। देखिए, छः सात कारक आपके बुक में दिए हुए हैं। ये जो प्रश्न है वेरी वेरी important है, ये आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में भी पूछा जाता है। कैसे पूछा जाएगा? प्रश्न दे देगा कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों की विवेचना कीजिए, तब आपको छः सात कारक के नाम लिखकर उसको लिखना होगा। आठ नंबर का यह प्रश्न पूछा जाता है। तो वेरी important प्रश्न था चौथा, इसे आप लोग जरूर नोट कर लीजिए। पांचवा प्रश्न है आपका, समय के दो अंतरालों के मध्य एक क्षेत्र विशेष में होने वाले जनसंख्या के बदलाव को कहते हैं। तो जनसंख्या की वृद्धि, ये जो जनसंख्या की वृद्धि है ये धनात्मक वृद्धि भी होती है और ऋणात्मक वृद्धि होती है। जब धनात्मक वृद्धि होगी तो जनसंख्या बढ़ती है और जब ऋणात्मक वृद्धि होती है तो जनसंख्या क्या होती है, घटती है। तो देखिए, इसका option number C is the right answer, जो आपके बुक में दिया है वो ऑप्शन नंबर सी है। लेकिन जो बच्चे ऑप्शन नंबर बी टिक करना चाहें, जनसंख्या परिवर्तन वही मतलब होता है, तो वो उनका भी सही है, लेकिन आप लोग बुद्धिमानी और चतुराई से ऑप्शन नंबर सी लिखेंगे, क्योंकि जो एग्जामिनर कॉपी बोर्ड में चेक करेगा वो एक आंसर शीट उनको मिलती है, उसी में से वो जो सही आंसर उनकी बुक में होगा उसी को सही चेक करेंगे। कितना भी ये सही ना हो लेकिन वो इसको गलत काट देंगे। तो आप लोग ऑप्शन नंबर क्या लिखेंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट उत्तर होगा। प्रश्न छठवां है, निम्नलिखित में जनसंख्या प्रवास का अपकर्ष कारक कौन सा है? प्रश्न छठवां का रहा है कि जनसंख्या प्रवास का अपकर्ष कारक कौन सा है? तो शांति और अस्थायित्व। अपकर्ष कारक के उदाहरण देखिए, जहाँ पर स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, चिकित्सा और शांति हो और ऐतिहासिक नगर हो, ऐतिहासिक भवन हो, उनको हर प्रकार से वहाँ पर सुरक्षा मिलती हो, तो वो क्या, ये कारक जो होते हैं अपकर्ष कारक कहलाते हैं। तो वहीं पर लोग जाकर बसना चाहते हैं। अगर ऐसा हुआ स्थान हो जहाँ पर महामारी फैली हो, प्रतिकूल जलवायु हो, बेरोजगारी हो, वहाँ पर कोई रहना पसंद करेगा? तो वहाँ पर कोई नहीं रहना पसंद करेगा। तो ये ऑप्शन ए बी सी तीनों गलत हैं, ऑप्शन नंबर डी जो है वही राइट आंसर है। सातवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में उच्च जनसंख्या वृद्धि दर वाला देश है। तो उच्च जनसंख्या वृद्धि दर वाला देश लाइबेरिया है। इसको आप लोग सभी याद कर लीजिए, ये भी important प्रश्न अपने आप में है, ये भी कई बार पूछ दिया जाता है। प्रश्न आठवां है, वेरी वेरी important प्रश्न है, दीर्घ उत्तरी में भी यह प्रश्न बनता है। जननांगिक संक्रमण सिद्धांत की प्रथम अवस्था में सन्निहित रहती है। तो देखिए, इसको याद करने का सबसे आसान तरीका है, उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर प्रथम अवस्था में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो राइट आंसर होगा। अब इसी का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कैसे बनाता है और परीक्षा में भी पूछा गया था, जो आप 2020 में दिए हैं। तो ये प्रश्न पूछेगा जननांगिक संक्रमण की तीनों अवस्थाओं की विवेचना कीजिए। प्रश्न आठ नंबर का यह बनेगा और आपको दे देगा। तो अगर आप याद कर लेंगे तो आठ नंबर आपके जेब में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप लोग याद कर लीजिए, मैं important प्रश्न है वो भी बताता चल रहा हूँ। प्रश्न नौवां इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, किस विद्वान का मानना था कि लोगों की संख्या खाद्य आपूर्ति की तुलना में अधिक तीव्र गति से बढ़ेगी? तो ये थे थॉमस माल्थस जी। इन्होंने कहा कि जो हमारी जनसंख्या है वो खाद्य आपूर्ति की तुलना में क्या होगी, अत्यधिक तेज़ी से बढ़ेगी, यानी जो हमारे खाने की सामग्री है उससे भी कहीं ज़्यादा हमारी जनसंख्या बढ़ेगी। तो ये प्रश्न जो नौवां है आपका, देखिए अर्थशास्त्र में भी देखने को मिलता है, भूगोल में भी देखने को मिलता है और समाजशास्त्र में भी देखने को मिलता है। तो ये प्रश्न भी बहुविकल्पी के दृष्टि से बहुत important है। अगर आप इसे याद कर लेंगे तो आप तीनों विषयों में एक नंबर तो उठा सकते हैं, तो एक नंबर भी एग्जाम में बहुत ही मायने रखता है। तो इसी तरह के अन्य वीडियो चैप्टर वाइज पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको ज़रूर मदद मिली होगी। इसी तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।